नमस्कार दोस्तों, lifeupdate news पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपकी एंकर जैस्मिन कौर। दोस्तों, आज जो कवर स्टोरी में हम बात करने वाले हैं वो Manipur से जुड़ी हुई है। आप सभी ने हाल ही में Manipur से आ रही काफी खबरें पढ़ी होंगी, जिसमें हिंसा की खबरें बहुत आ रही हैं। आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। Manipur एक बार फिर से news हेडलाइंस में आ चुका है। इस बार Manipur जो है अपने म्यांमार के साथ international बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से news नहीं बना रहा, बल्कि अपनी इंटरनल कम्युनल कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से news में आया है। इससे पहले कि मैं Manipur की पूरी कॉन्फ्लिक्ट आपको बताऊं, Manipur की जियोग्राफिकल लोकेशन समझना बहुत जरूरी है। Manipur की अगर मैं बात करूं तो वो अपने नॉर्थ में नागालैंड के साथ, वेस्ट में असम के साथ, साउथ में मिजोरम के साथ और ईस्ट में म्यांमार के साथ एक international बॉर्डर शेयर करता है। दोस्तों, अगर ताज़ा सूत्रों की माने तो Manipur में अभी आर्टिकल 355 इम्पोज कर दिया गया है। क्या है ये आर्टिकल 355 और क्यों इसे इम्पोज किया गया, इससे जानने से पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि Manipur में आखिर हो क्या रहा है और हो क्यों रहा है। दोस्तों, Manipur की अगर मैं बात करूं तो Manipur में जो कम्युनिटी सबसे ज्यादा प्रोपोर्शन में पाई जाती है वो है मेइती कम्युनिटी। और ये सारा जो विवाद है इसी कम्युनिटी को लेकर है, क्योंकि हाल ही में Manipur के हाई कोर्ट से एक सजेशन जो है Manipur की राज्य सरकार को दिया गया कि Manipur की मेइती कम्युनिटी को शेड्यूल्ड ट्राइब्स में कन्वर्ट कर दिया जाए, उन्हें शेड्यूल्ड ट्राइब्स का टैग दे दिया जाए। ये सजेशन के आधार पर हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को ये एप्लीकेशन या ये सजेशन केंद्र सरकार को देने के लिए एक, अ, नोटिस जारी किया था, जिसमें उन्होंने सिर्फ ये सजेशन दिया था। अभी इस पर कोई इम्प्लीकेशन, कोई एक्शन नहीं लिया गया था, लेकिन इसी चीज के ऊपर ये बहुत बड़ा विवाद बन गया। क्यों? क्योंकि Manipur की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों, जिस तरह से punjab में पंजाबी, बंगाल में बंगाली कम्युनिटी है, उसी तरह से Manipur में 53% ऑफ पॉपुलेशन जो है वो इस मेइती कम्युनिटी की है। लेकिन ये 53% मेजॉरिटी पॉपुलेशन बनाने के बावजूद भी Manipur के कुछ एक स्पेसिफिक एरियाज में ही ये कम्युनिटी सिर्फ मौजूद है, जैसे कि Manipur का कैपिटल इम्फाल। इम्फाल वैली में ज्यादातर आपको ये कम्युनिटी पाई जाएगी और उसके अलावा कुछ एक दो और एरियाज में ये थोड़ी सी स्पार्स है कम्युनिटी। अगर मैं इम्फाल की बात करूं, आप Manipur का मैप देखेंगे तो पाएंगे कि इम्फाल Manipur के ऑलमोस्ट सेंटर सेंटर में है, जिसके आसपास बाकी और सारे ट्राइबल कम्युनिटी ऑक्यूपाइड एरियाज हैं। यही वजह रही है कि ये पूरा मुद्दा विवाद का मुद्दा बन गया है, क्योंकि अगर आप सोचें ये ट्राइबल कम्युनिटीज के मन में यही एक दुविधा है कि अगर मैती कम्युनिटी जो सबसे मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन बनाती है Manipur की, अगर इसे हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स में डाल देते हैं तो ना सिर्फ जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स को एक पर्टिकुलर कोटा के लिए रिजर्वेशन असाइंड है वो कुछ लिमिटेड कैंडिडेट्स से बढ़कर ज़्यादा कैंडिडेट्स में बढ़ जाएगा, बल्कि उसके अलावा भी अगर मैं बात करूँ तो Manipur में कुछ ऐसे हिली एरियाज हैं जहाँ पर जो नॉन ट्राइबल कम्युनिटी के लोग हैं उन्हें ज़मीन लेने की कोई जो कोई अलाउड नहीं है। अगर ये कम्युनिटी ट्राइब्स में गिनी जाती है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स में आ जाती है, तो उन्हें ये डर है जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं कि ये कम्युनिटी हिली एरियाज में भी अपनी ज़मीनें खरीदेंगे और यहाँ पर भी अपनी कॉलोनाइजेशन, अपनी बिजनेस जो है ये सब करेंगे। ये दो मेन बड़े रीजंस हैं जिसकी वजह से ट्राइबल कम्युनिटीज के मन में ये इनसिक्योरिटी है और ये पूरी की पूरी वहां पर हलचल मची हुई है। तो अगर ट्राइबल कम्युनिटीज की मैं बात करूं तो इसी वजह से ट्राइबल कम्युनिटीज ने भी हाल ही में पिछले वेडनेसडे ही एक सॉलिडारिटी मार्च 10 हिल स्टेशंस में किया था, जिसके चलते ये पूरी वॉयलेंस उठी, कई जगहों पर दंगे हुए, बहुत सारी लाइफ एंड बहुत सारी प्रॉपर्टी का, जान और माल का वहां पर नुकसान हुआ। इसी के चलते Manipur की जो हमारी famous female athlete, famous female boxer हैं mary kom ने भी एक ट्वीट के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह को ट्वीट करके रिक्वेस्ट किया था, Manipur my state is burning, help की गुहार, मदद की गुहार लगाई थी उन्होंने। और इसी के चलते अभी हाल ही में Manipur के जो मौजूदा मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन की तरफ से भी एक वीडियो जारी की गई है जिसमें उन्होंने इस पूरे जान और माल के नुकसान की पुष्टि भी की है। दोस्तों, अगर मैं इस सब की बात करूं तो हाल ही में जो नए डेवलपमेंट्स इस पूरे सिनेरियो में हुए हैं वो ये है कि जहां एक तरफ पहले Manipur में इंटरनेट शटडाउन्स कर दिए गए थे और शूट एट साइट के ऑर्डर्स दे दिए गए थे, तो वहीं अब आर्टिकल 355 इंपोज कर दिया गया है। आर्टिकल 355 हमारी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के सेक्शन 18 में दर्ज है। आर्टिकल 355 की माने तो जब भी कोई एक्सटर्नल एग्रेशन या इंटरनल डिस्टर्बेंस की वजह से एक स्टेट में ऐसी स्थिति बन जाती है कि राज्य सरकार के कंट्रोल से बाहर हो जाती है, तब उस सब का चार्ज सेंट्रल गवर्नमेंट अपने अंडर ले लेती है। अब या तो Manipur में अगर म्यांमार की तरफ से कोई एग्रेशन हुआ होता, या फिर अब जो Manipur में इंटरनल एग्रेशन, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, यही वजह है कि अब राज्य सरकार के हाथ से ये सिचुएशन बाहर हो गई है, तो सेंटर सरकार ने, केंद्र सरकार ने इस सारी सिचुएशन को अपने कंट्रोल में ले लिया है। इसके अलावा दोस्तों, अब सवाल ये आता है कि अक्सर इस तरह की इमरजेंसीज जब उठती हैं तो सरकार की तरफ से आर्टिकल 356 लगाया जाता है, ना कि आर्टिकल 355।
आर्टिकल 356 जैसे आप सबको पता है कि प्रेसिडेंट रूल है, ये क्यों नहीं लगाया गया? इसकी बड़ी वजह ये हो सकती है कि इस वक्त Manipur में भी बीजेपी की सरकार है, सेंटर में भी बीजेपी की सरकार है। अगर आर्टिकल 356 लगाया जाता तो Manipur में सरकार गिर सकती थी। इसी वजह से आर्टिकल 356 की वजह से आर्टिकल 355 लगा दिया गया है। ये अभी तक के अपडेट्स हैं जो Manipur violence पर सामने आ रहे हैं। इसके अलावा और क्या-क्या इस पूरे सिनेरियो में, इस पूरी वायलेंस में और क्या-क्या अपडेट्स आएंगे वो हम आपको टाइम टू टाइम बताते रहेंगे। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।